नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाईल न्यूस चानल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन की शुरुआत करते हैं हेड्लाइन से अगस्ता वेस्टलान मामली में संसद में दिन भर होता रहा हंगामा राजसभा की कारवाई काई बास थकित कॉंग्रेस और टीएमसी के संसद आया हमने सामने उत्रखंट के बाद अब हिमाचिर प्रदेश के जंगलों में लगी आग इनासको वर्ल्ड हेटेज ट्रैक के दोनों किनारों को पहुचा नुकसान सोलन ट्राक्ट पर ट्रेनों की आवज़ाही रोकी गई जली हाई कोट का MCB को आदेश एक सप्ता के अंदर देशा भी करमचारियों को बेतर MCD ने फिर दिया फंट की कमी का हवाला बिहाई में जनता दरबार मिनितिश पर भड़का युवक फेका कागस काप पुलिंदा सुभा 9 बजे से शाम 6 बजे तक चूला नहीं जलाने की हिदायत से था नराज और यूपी में CM पद के लिए रन्नीतिकार प्रशांत किशोर की पहली पसंद राखुल अप्रियंका कॉंग्रिस नेता बोले CM नहीं PM बनेंगे राखुल 2017 में उत्तर प्रदेश के विधान सभा चुनाव को लेकर कॉंग्रिस ने अपनी तयारिया तेज कर दी है प्रदेश में अपनी स्थिती मजबूत करने के लिए कॉंग्रिस ने प्रशांत किशोर को रन्नीतिकार बनाया है इसी सब के वीच ये बात भी सामने आ रही है कि कॉंग्रिस उत्तर प्रदेश के चुनाव में पार्टी उपाध्याक्ष राखुल गांधी या प्र्यांका को मुख्य मंत्री का चहरा बना सकती है हाला कि इन खबरों पर राखुल गांधी का कहना है कि आप लोग खबर चलाते हैं तो आप लोग जानो मुझे इसकी जौनकारी नहीं है वही रन्नीती प्रशांत के शोर मानना है कि अगर राखुल या प्र्यांका को कॉंग्रेस का चहरा बनाया जाए तो उसे पार्टी की हालत और किस्मत दोनों चमक सकती है हाला कि कॉंग्रेस के नेता राखुल को पीएम पद का उमीदवार मानते हैं शांती की अपेक्ष्व करना और शांती के लिए कदम उठाना दोनों अलग अलग बाते हैं फेस्बुक पर एक चार मिनिट के वीडियो में ये बात भारत पाकिस्तान की सरकारों को संजाने की कोशिश कई है 19 साल की गुरमेहर अकौर के पिता कारगिल की लडाई में शहीद हुए थे और उन्होंने इस वीडियो में कुछ पोस्टर नुमान संदेशों के जरिये भारत पाकिस्तान के बीच शांती बनाये रखने का संदेश दिया है गुरमेहर का ये संदेश अंग्रेजी में है और इसमें उन्होंने 30 पोस्टरों के जरिये अपनी बात सामने रखी है 1993 मुंबाई बम धमाकों में आम्स आक्ट के अंतरगर्त दोशी पाय जाने के बाद सजा काट कर लोटे अभीनेता संदेश दात नई पारी शुरू कर सकते हैं मुंबे में महराश्ट्री दिवस के मौके पर आयोजित कारिकरम के दौरान उन्होंने कहा कि बीजेपी की सीटे बढ़नी चाहिए इतना ही नहीं वो मंच पर भगवा रंग का साफा बांद कर हाथ में तलवा लेकर खड़े भी थे गौरतलब है कि संज्वे की बेहन पुरिया दथ कॉंग्रेस से दो बासांसद रह चुकी है इसे पहले संज्वे ने 2009 में समाजवादी पार्टी के मास अचीफ बने थे और लोग सभाचनाफ के दौरान ज्रम कर परचार भी किया था जब 2010 में अमर सिंग पार्टी से निश्कासित किये गए तो उन्होंने ये कहे कर पार्टी छोड़ दी थी कि बड़े भाई को पार्टी से निकालने के बाद वहां रहना सही नहीं है विश्व प्रसिद बासूर इवादक हरीप्रसाद चौरसिया एकारिक्रम में श्रकत करने के लिए भुवनेश्वत महचे थे यहाँ पर उन्होंने मेट्रो ग्रुप के संस्थापक प्यूश महंती से सौजन्य मुलाकात की इस मौके पर दोनों ने ही अपने अनुभाव एक दूसरे से साज़ा किये प्यूश महंती ने इन लमहों को और यादगार बनाने के लिए हरीप्रसाद चौरसिया जी को भेट स्वरूप भगवान जगनात की मूर्ती समर्पित की प्यूश महंती इस दोरान काफी भावुक नजर आए उन्होंने इस मुलाकात को अविश्मर निये बताया आरेसिस के वरिष्ट नेता और जन संख के संस्थापक रहे बलराज मधोक का निधन हो गया है बलराज मधोक 96 वर्ष के थे उन्होंने एमस में आखरी सांस ली बलराज के पार्तिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए राजवेंदर नगर के जे 394 आवास में रखा गया है उनके निधन पर पीम नरेंदर मोदी समेट कई नेताओं ने दुख चताया है वियमोदी ने उनके घर जाकर परिवार के सदस्यों से मुलाकात की केंदर ग्रिहमंत्री राजवनात सिंग ने मधोक को सिधान्त वादी नेता बताया उन्होंने कहा कि मधोक ने कभी भी अपनी राश्रवादी विचारधार से कभी संचोता नहीं किया राजवनात ने शोक वेक्त करते हुए कहा कि उनके निधन से गहरी शती हुई है बल राज मधोक जनसंग के संस्थापक भी रहे मधोक दक्षणी दिल्ली से लोगसभा सांसद भी रह चुके हैं मधोक ने जनसंग का सम्विधान लिखा था मधोग का दावा था कि उन्होंने ही सबसे पहले 1968 में रामंदिर को हिंदूओ को सौपने की मांग की थी अगस्ता वेसलान मामले में आज संसद मिंखमासान मचा हुआ है राजुसभा में कॉंग्रेस और तीना मोल के संसद आमने सामने है टीमसी अगस्ता केस पर चर्चा चाहती है जबकि कॉंग्रेस गुजरात में कैग रिपोर्ट के मामले को सदन में उठाना चा रही है हंगामे को देखते हुए चेमेन ने टीमसी संसद सुखेंदू शेखर रोय को बाहर निकाल दिया अपने संसद पर कारवाई के विरोध में टीमसी ने सदन से वाकाउट किया है हालात ऐसे बन गए कि रादर सभाग की कारवाई कई बास थगित कनी पड़ी दूसरे तरफ इटली मेरिन केस में पीम मोधी और इतालवी प्रधान मंत्री के बीच बाक्षवीत का मुद्दा उठाने को लेकार बीजेपी सांसद भुपेंद्र यादव ने कौंगरे सांसद गुलाम नभी आजात के खिलाफ विशेश और धिकार हनन का प्रस्ताफ दिया है चीन में शिंजियांग प्रांध के उईगर समुदाय के असंतुष्ट नेता डॉलकुन, ईसा और दोअन्य असंतुष्ट नेताओं को पहले वीजा देने और बाद में रद कर देने से भले ही मोधी सरकार की विदेश नीती आलोचना का शिकार हो रही है लेकिन इस कूटनीतिक दाओं से चीन को एहसास हो गया है कि मसूद अजहर के मामले में उसके पाकिस्तान के हाथ में खेलने पर भारत भी उसकी कमजोर नस दबा सकता है कूणनीतिक सूत्रों के अनुसार भारत के इस चोटी से कूटनीतिक दाओं में चीन को ठंदा कर दिया और अब भारत के रुख को समझने को तयार दिख रहा है बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार के जुनता दर्बार में आज उस वक्त हंगामा शुरू हो गया जब एक यूवक ने उन पर कागस फेक दिया बताया जारा है कि यूवक नितिश्च सरकार के उस फैसले से नराज है जिसमें आग लगने की घटनाओं को देखते हुए सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक चूला नहीं जलाने की हिदायत दी गई है आरोपी यूवक सीम के पटना स्थित सीम आवास में फर्याद लेकर पहुचा था जैसे ही दरबार शुरू हुआ उसने मुख्य मंत्री पर कागस फेका जो कुछ दूर जाकर गिर गया इस घटना के पौर उन बाद वहां मौजूद लोगों ने यूवक को खे लिया जुसके बाद पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया यूवक को फिलहल किसी से मिलने के लिए नहीं दिया जा रहा है नेनिताल हाई कोट निप्रोदेश के जंगलों में लगी आग को गंभीरता से लिया है इसके स्थाई समाधान के लिए जंगलों में पहले से चाल वखाल बनाने के निर्देश दिये हैं अल्मोडा के बच्चों की बंदरों से निजात दिलाने की जन हित्य आफ्रिका पर शुकरवार को सुनवाई के दौरान पीट ने ये मामना उठाया था सुनवार को उपचारिक सुनवाई शुरू हुई पीट नाशनल डिजास्टर मैनेजमेंट आक्ट को प्रभावी रूप से लागू करने के निर्देश दिये कोट ने कहा कि जंगलों में आगस्थाई समस्या हैं इसके लिए पहले से इंतिजाम किये जाने की जरुवत है इसलिए जंगल के बीच में चाल वखाल बनाकर पानी को रोकने की बेवस्था होनी चाहिए संयुक्त खंड पीट ने केंजरो और उत्राखंड सरकार को मामने में जवाब देने के लिए नोटिस जारी किया है खबर है कि ताना श्वा ने ये तुगल की फर्मान इसलिए सुनाया है क्योंकि इस हफते उनकी ताजपोश्य होने जा रही है बीटे चाह सालों में किम जॉंग उनने नौर्थ कोरिया के सरवोचुनेता के तौर पर खुद को स्थाना पित कर लिया है और अब अधिकारिक तौर पर उनकी ताजपोश्य होनी है कश्मीर में अलगावादी संगठन को लेकर अब तक कड़ा रुख अपना रही केंद सरकार ने यूटर्न ले लिया है पाकिस्तानी नेताओं से अलगावादीयों की मुलाकात और बातचीत पर अब तक रोक लगाने वाली सरकार अब इसे हरी जंडी देती नज़रा रही है 27 संसद में दिये गए एक लिखित जवाब में विदेश राजय मंतरी वीके सिंग ने कहा जमु कश्मीर भारत का एक अभिन अंग है और कश्मीर के अलगावादी नेता भी भारती नागरिक है इसके चलते वो किसी भी देश के रिप्रेजेंटेटिव से मुलाकात और बात कर सकते हैं प्यम नरेंद्र मोदी की सेक्षनिक योग्यता को लेकर चल रहे विवादों के बीच कॉंग्रिस ने उनकी जनम तिथी में विसंगती होने का आरोप लगाया है पार्टी ने गुजरात विश्व विदलाय द्वारा मोदी की सनात को तर डिगरी की जौनकारी साजा करने के समय पर भी सवाल उठाया विश्व विदलाय ने पहले जौनकारी साजा करने से इनकार कर दिया था गुजवात के विधायक और कॉंग्रिस के राश्य प्रवक्ता श्वती सिंग गोहिल ने भारतिय चुनाव आयोग से आगर किया है कि वो पीम मोधी के सेक्षनिक योगिता के कागजातों में कठित अनिमियताओं पर सत्त संग्यान ले गोहिल ने नरेंद्र मोधी की डिगरी और चुनाव के हलफनामे में अलग-अलग जनमतिती दर्ज होने कारोप लगाया है कॉंग्रिस कारिकर्ताओं ने यूपी में एक पोस्ट ज़ारी किया है जुसमें राखुल गांधी सिंगम के रूप में नज़र आ रहे हैं गोरपकुर के विभिन इलाकों में लगाए गए इन पोस्टरों में सभी प्रमुक दलों के नेताओं को राखुल गांधी से माफी मांगते दिखाया गया है इनमें मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, वस्पा सुप्रीमो मायवती, भाच्छा प्रदेश वध्यक्ष, केशुफ प्रसाद मौर्या और असवद्धी नोवेसी को राखुल गांधी से माफी मांगते दिखाया गया है इसके अलावा राहुल गांधी के मार्ग दर्शन में उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस सरकार बनाने का दावा किया जा रहा है दिल्ली से फैजबाद जा रही पदावत एक्सप्रेस के साथ डिब्बे रविवार रात करीब 9 बजे हापुड के ब्राजगाट और गड़ के बीच पट्री से उतर गई हादसे में कुछ यात्री घायल भी हुए है पतेश दर्शियों का कहना है कि हादसे में सौ से जादा लोग घायल हुए है हादसे में घायल हुए यात्रीयों को मेरत, हापुड, गाजयावार और अन्य अस्पतालों से भेज़ गया है स्थानी सूत्रों के अनुसार आज शाम नाई दिल्ली से पदावत एक्स्प्रेस ट्रेन फेज़ाबाद के लिए चली थी नौ बजे के आसपस जैसे ही वो ब्रज घाट और गड़ के बीच पहुची उनके नौ डिबे पलट गए पश्वे मंगाल में मालदा जिले के जोनपुर में एक मकान में कठित रूप से बम बनाते समय रविवार दिर राचार लोगों की मौत हो गई और चार अन्य लोग खायल हो गए ये घटना ऐसे समय पर हुई है जब पांच माई को राज्यों में आखरी चरन के चुनाब होने है ये घटना उस समय हुई जब बांगलादेश की सीमा से सटे इलाके में देरात करीब एक वज़े गियासू सेख के एक मकान में बम बनाय जा रहे थे उन्होंने बताया कि इस घटना में स्थानिय गुंडे शौमल थे मुख्यारोपी गियासू फिलहाल फरार है जिले में 17 अपरेल को चुनाव हुआ था घायलों को मालदा चिकित्सिगे कॉलेज एवं अस्पताल में भरती कराया गया है रविवार को अपने निर्वाचन शेत्र वायनसी में ई बोट और ई रिक्षा के विमोचन के बाद प्यम नरिंद्र मोदी ने दोनों ही वाहनों की सवारी भी ली असी घाट पर वोट की सवारी के बाद प्यम ने कहा वो योजनाए जरूरी है जो जनता को मजबूत बनाती है ना कि वो जो वोट बैंक को मजबूत करती है ऐसा बयान देकर मोदी ने उन लोगों पर निश्वाना साधा जो उनके वाहनसी दोरे के पीछे राजुनित को देश्वे देख रहे हैं वाहनसी आने से पहले व्रधान मंतरी ने बलिया में पाच करोर गरीब महिलाओं को मुफ्त LPG कनेक्शन देने की योजना का शुबारम भी किया हर्याना के मुख्यमंतरी मनोहलाल खटर ने अलान किया कि राज्यों के पुलिस कर्मियों को अब तक सब्ताहिक अवकाश मिलेगा खटर ने कहा कि पुलिस कर्मी सभी दिन और 24 घंटे काम करते हैं जोसे तनाव आता है इसे देखते हुए उन्हें एक सब्ताहिक अवकाश देने का फैसला किया गया है उन्होंने कहा कि बल को मजबूत किया जाएगा और इस साल 7,280 कर्मियों की भर्ती की जाएगी मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार 50 साल से कम उम्रवाले पूर्वसैनिकों को विशेश पुलिस अधिकारी के तौर पर तत्हर्थ आधार पर न्युक्त करेगी पकिस्तान तहरी के इंसाफ के प्रमुख इमरान खान ने कहा है कि पनामा पेपर लीक मामले की जाच में भरष्टचार के आरोप साबित होने पर प्रधान मंत्री नवाज शरीफ को जेल जाना होगा इमरान ने लाहौर में पंजाब एसेंबली के बाहर अपने समर्थकों को सम्भोधित करते हुए कल कहा कि पनामा पेपर जाच मामले में यदी शरीफ के खिलाफ भरष्टचार के आरोप सही साबित होते हैं तो उन्हें ना केवल प्रधान मंत्री पर्थ से इस्तिफ़ा दे होगी नवाज का अकनाम पनामा लीक मामले में आया था जिनमें उन पर भरष्टचार के आरोप लगे थे हाला कि प्रधान मंत्री ने इन आरोपों को खारच किया है खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की ताज अतरीन खबरों के लिए जुड़े रहीए मेर्टो टीवी के साथ नमस्कार